इलेक्ट्रोनिक्स वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सस्क्राइब करें और सेयर करें और बैल आइकन को दबाएं और लाइक भी करें तो दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा कि आप अपने घर पे खुद का अपना टैस्टर कैसे बना सकते हैं कि देखी हमारे पास इस तलिके का अगर मीटर होगा तो इससे हम एसी लाइन के अंदर यह नहीं पता कर पाते हैं कि हमारी जो लाइन है ओर्ट कौन सै और गरम कौन सा है जिसे कि हम negative और positive बोलते हैं उस तरीके से गरम और ठंडा बोलते हैं तो वो हम देखिए हम इस meter से check करते हैं तो हमें इस meter पर पता नहीं लगता है हम दोनों तरफ से जब इसे check करेंगे तो बस यह खाली हमें reading दिखाएगा तो उसके लिए हमें जरुत पड़ती है एक tester की तो मैं आप आपको tester बनाना दिखाऊंगे कि tester आप घर पे खुद कैसा बना सकते हैं तो आपको यह एक बलब चाहिए नियोन वाला यह बलब आपको इंडिगेटर के अंदर मिल जाएगा जो हमारी एसी लाइन के जो इंडिगेटर होते हैं यह उसमें मिल जाएगा और आपको एक resistance लेनी है 820 के 820 के quarter watt में एक resistance लेनी है और यह resistance जो है आप 800 से लेकर और आप वन मेगा ओम तक या 900 के तक आप यूज कर सकते हैं अगर आप उससे कम लगाएंगे तो आपको टेश्टर के अंदर लग जाएगा इसलिए मैं कहता हूं कि आप 820 के से लेकर वन मेगा ओम या उससे नीचे तक लगा सकते हैं पर 800 से नीचे नहीं होनी चाहिए अगर 800 से नीचे लगाओगे तो आपको शोट लग जाएगा क्य तो देखिए यह हमारा अर्थ हो गया और यह देखिए इसमें हमारा यह बलब देखिए जल रहा है यह हमारा फेस हो गया तो हम इसी से ही चेक कर सकते हैं कि हमारा फेस और अर्थ कौन सा है यह देखिए इससे हमारा यह बलब जल रहा है तो यह हमारा फेस है और यह हमारा अ तो ना है आपको बता दिया आपने घर पे घुद का एक टेश्टर बना सकते हो आपको इस किसी भी में आप इसे कर सकते हो पेक करने के बाद एक वायर को दूसरी तरफ निकाल लीजिये तो उसके आप चेक कर सकते हैं कि आपका face कौन सा है और अर्फ कौन counselor यह की फरीश पर ही जलता है और यह मेट्र से चेक नहीं कर सकते हैं तो दोस्तो मेरी वीडियो आको कैसी लगी हो तो subscribe जिरू करना